Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं सभी लोग? आयो अच्छे ही होंगे। Most awaited films Pushpa two से मुफासा तक इन फिल्मों का पलकें बिछाकर इंतजार कर रहे हैं दर्शक, जाने कब होंगी रिलीज। एंटरटेनमेंट के शौकीन लोग नई नई फिल्मों की रिलीज के इंतजार में रहते हैं। कुछ लोग फिल्मों के सीक्वल को लेकर भी एक्साइटेड रहते हैं। वहीं इसी साल ऐसी कई फिल्में रिलीज हुई जिनका दर्शक लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं। कुछ मोस्ट अवेटेड फिल्में ऐसी भी हैं जिनका अभी पर्दे पर आना बाकी है। हम आपको ऐसी ही बॉलीवुड और हॉलीवुड फिल्मों से रूबरू करा रहे हैं जिनका फैंस पलकें बिछाकर राह तक रहे हैं। नंबर वन की बात करें तो bhul bhulaiya 3। तृप्ति डिमरी और kartik Aryan starrer film bhul bhulaiya 3 एक हॉरर कॉमेडी है जिसका दर्शक लंबे वक्त से इंतजार कर रहे हैं। लेकिन अब दर्शकों का ये इंतजार खत्म होने वाला है क्योंकि फिल्म 1 नवंबर 2024 को रिलीज हो रही है। वहीं नंबर दो की बात करें तो सिंघम अगेन। अजय देवगन, दीपिका पादुकोण, करीना कपूर और Ranveer Singh star film Singham again इस साल की मोस्ट अवेटेड फिल्मों में से एक है। ये फिल्म भी 1 नवंबर को पर्दे पर दस्तक देने वाली है। वहीं नंबर तीन की बात करें तो पुष्पा 2। साउथ सुपरस्टार अल्लू अर्जुन की पुष्पा 2 को देखने के लिए फैंस बहुत बेकरार हैं। फिल्म के कुछ गाने भी रिलीज हो चुके हैं जिसने दर्शकों की एक्साइटमेंट बढ़ा दी है। वहीं फिल्म 6 दिसंबर को थिएटर्स में रिलीज होगी। नंबर चार की बात करें तो हेरा फेरी 3। अक्षय कुमार और परेश रावल की सुपर कॉमेडी फिल्म हेरा फेरी के तीसरे सीक्वल का भी लोग इंतजार कर रहे हैं। लेकिन हाल ही में खबर आई है कि डायरेक्टर राज शांडिल्य को फिल्म के लिए कहानी समझ नहीं आई और इसलिए फिल्म अभी नहीं बन रही है। वहीं नंबर पाँच की बात करें तो वॉर टू। वॉर की सक्सेस के बाद अब दर्शकों को वॉर टू का इंतजार है। ऋतिक रोशन स्टारर ये फिल्म अगले साल रिलीज होगी। ट्रेंड सोर्स के मुताबिक वॉर टू अगले साल 14 अगस्त 2025 को सिनेमाघरों में दस्तक देगी। वहीं नंबर छः की बात करें तो mufasa the lion king. Hollywood film mufasa the lion king की रिलीज के लिए फैंस राह तक रहे हैं। फिल्म 20 दिसंबर 2024 को वर्ल्ड वाइड थिएटर्स में रिलीज होगी। इस फिल्म में शाहरुख खान ने डबिंग की है। वहीं नंबर सात की बात करें तो द बैटमैन पार्ट टू और Avatar fire and ash. The Batman part two भी मोस्ट अवेटेड सीक्वल फिल्मों की लिस्ट में शामिल है। ये फिल्म साल 2026 में रिलीज होगी। अवतार फायर एंड ऐश एक अमेरिकी साइंस फिक्शन है जिसे लेकर लोग एक्साइटेड हैं। ये फिल्म साल 2025 में रिलीज हो सकती है। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.